उस्ताद अमीर खान, भावपूर्ण आवाज जिसने भारतिय शास्त्रिय संगीत में क्रांती ला दी. अमीर खान एक प्रतिष्थित भारतिय शास्त्रिय गायक थे जिन्होंने भारतिय शास्त्रिय संगीत के प्रदर्शन और अनुभव के तरीके में क्रांती ला दी. उनका जन 1912 में इंदोर भारत में संगीतकारों के परिवार में हुआ था उनके पिता शाहमीर खान एक सारंगी वादक थे और उनकी मा वसीरन बीबी एक गायका थी एक संगीत घराने में पले बढ़े आमीर खान कम उमर से ही भारतिय शास्त्रिय संगीत की समरिधा परंपराओं के संपर्क में आ गए थे अमीर खान ने संगीत में अपना अपचारिक प्रशिक्षन अपने चाचा अब्दुलरह्मान खान के संरक्षन में शुरू किया जो अपने आप में एक प्रसिद्ध गायक थे अब्दुर्रेमान खान किराना घराने से तालुक रखते थे जो भारतिय शस्त्रिय संगीत के सबसे पुराने और सबसे सम्मानिक स्कूलों में से एक है किराना घराना सिर्फ तकनीकी गुण के बजाए संगीत के भावनात्मक और आध्यात्मिक पहलिओं पर जोड़ देने के लिए जाना जाता था। संगीत में आमिर खान का प्रारंभिक प्रशिक्षन कठोर और मानवाला था। उनके चाचा एक सफ़ अनुशा सकते और अमीर खान को अंध तक घंटों अभ्यास कराते थे जब तक कि वह प्रतेक राग की बारिकियों में महारत हासिल नहीं कर लेते। लेकिन चुनोतियों के बावजूद आमिर खान एक त्वरिच शिक्षार थी थे और संगीत के लिए उनकी सहज प्रतिभा जल्द ही चमकने लगी। अपने चाचा के अधीन औपचारिक प्रशिक्षन पूरा करने के बाद, आमिर खान ने एकल कलाकार के रूप में एक सफल कर्या की शुरुआत की। उन्होंने पूरे भारत में संगीत समारोहों और संगीत कार्यक्रमों में प्रदर्शन करना शुरू किया। आलोचनात्मक प्रशंसा प्राप्त की और एक वफादार प्रशंसक आधार का निर्मान किया। उनके प्रदर्शन को गायन की एक आत्मिय भावपूर्ण शैली की विशेशता थी। जिसने केवल तक्नीकी गुन के बजाए आवाज की भावनात्मक अभिव्यक्ती पर जोड़ दिया। आमिर का प्रारम्वे करिया और प्रमुक्ता में वृद्धी, 1930 के दशक की शुरू आत्मे। आमिर संगीत में करिया बनाने के लिए बॉंबे, अब मुंबई, चले गए। उन्होंने छोटे संगीत समारोहों और मेजी समारोहों में प्रदर्शन करना शुरू किया। धीरे धीरे प्रशन्सकों का अनुसरन करना शुरू किया। उनकी प्रतिभा ने जल्दी ही संगीत समीक्षकों और अन्य संगीतकारों का ध्यान आकरशित किया। जो उनकी गायन की अनुथी शैली और संगीत के गहरे ज्यान से प्रभावित थे। 1934 में आमिर को भारत के सबसे पुराने और सबसे सम्मानित शास्त्रिय संगीत समारोहों में से एक प्रतिष्टे थर्वलब संगीत सम्मेलन में प्रस्तुती देने के लिए आमंत्रित किया गया था। उनका प्रदर्शन एक बड़ी सफलता थी और उनके भावपूर्ण गायन और शक्तिशाली आवाज के लिए उनकी प्रशंसा की गई। देती है। उनके प्रदर्शन की विशेष्टा उनकी गहन भावनात्मक शक्ति और आत्मिय अभिव्यक्ती थी। जिसने दुनिया भर के दर्शकों को जीत लिया। 1952 में आमिर को एक सांस्कृतिक आदान प्रदान कार्यक्रम के भाव के रूप में संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रदर्शन के लिए आमंत्रित किया गया था। उन्होंने New York शहर और Washington DC में कई संगीत कार्यक्रम दिये। जिनकी अमेरिकी संगीत समीक्षकों द्वारा व्यापक रूप से प्रशनसा की गई और व्यापक दर्शकों के लिए भारतिय शास्त्रिय संगीत को पेश करने में मदद मिली। अमीर खान की गायन शैली की परिभाशित विशेशताओं में से एक उनका सरगम का उपयोग था। प्रत्येक राग की गहरी भावनात्मक प्रतिद्वनी को व्यक्त करने की उनके पास एक अध्वितियक शमता थी। और उनके गायन का उनके श्रोताओं पर गहरा प्रभाव पड़ा। उनके प्रदर्शन गहरे ध्यान और चिंतन की स्थिती को प्रेरित करने के लिए जाने जाते थे और कई लोग उन्हें एक आध्यात्मिक मेता। साथ ही एक संगीतकार भी मानते थे। भारतिय शास्त्रिय संगीत पर आमिर खान का प्रभाव दूरगामी और दीर्ग कालीन था। गायन के लिए उनके द्रिष्टिकोन ने केवल तकनीकी गुन के बजाए आवाज की भावनात्मक अभिव्यक्ति पर जोर दिया होर। इस द्रिष्टिकोन को कई समकालीन गायकों ने अपनाया है। सरगम के उनके उप्योग और सुधार करने की उनकी क्षमता का भी भारतिय शास्त्रिय संगीत पर स्थाई प्रभाव पड़ा है। जो संगीत कारों की एक नई पीडी को प्रदर्शन के नए और नए तरीकों के साथ प्रयोग करने के लिए प्रेरित करता है। आमिर की विरासत और प्रभाव भारतिय शास्त्रिय संगीत में आमिर खान के योगदान को बया करना मुश्किल है। उनकी विरासत को उनके प्रदर्शनों की कई रिकॉर्डिंग्स के माध्यम से भी संरक्षित किया गया है। जो पूरी दुनिया में संगीत प्रेमियो द्वारा मनाया जाता है। संगीत में उनके योगदान की मान्यता में, आमिर को उनके जीवनकाल में कई प्रतिष्थित सम्मानों से सम्मानित किया गया, जिसमें पद्म भूशन और संगीत नातक अकादमी पुरसकार शामिल हैं। उन्होंने अमीर खान फाउंडेशन की भी स्थापना की, जो समर्पे थे संगीत में उनके योगदान के अलावा। लेकिन उनकी विरासत आज भी संगीतकारों की नई पीरियों को प्रेरित करती है। उनके भावनातमक प्रदर्शन और भावपूर्ण आवाज को दुनिया भर के संगीत प्रेमियों द्वारा सराहा जाता है। और कला के माध्यम से सामाजिक और सांस्कृतिक सद्भाव को बढ़ावा देने की उनकी प्रतिबधता हम सभी के लिए एक चमकदार उदाहरन बनी हुई है। अंत में आमिर खान भारतिय शास्क्रिय संगीत के एक सक्षे दिगगज थे। जिनकी गायन की अनूठी शेली और संगीत के गहरे ग्यान ने उन्हें दुनिया भर में फ्रशंसकों का एक समूह बना दिया।